यूर एक्सेलेंसी और मेरे प्रियम्रित्र राश्पति मैक्रों, दोनों देशों के डेलिगेट्स, मेडिया के साथियों, नमस्कार। पैरीज जैसे खुबशूरत सहर में इस गर मजोश्वी भरे स्वागत के लिए मैं राश्पति मैक्रों का आभार प्रकट करता हूं। बहुत बहुत सुप्कामनाई भी देता हूं। यह दिवस विश्व में, लिबर्टी, एक्वालिटी और फ्रटरिनिटी जैसे मुल्यों का प्रतिक माना जाता है। यह मुल्य हमारे दो लोगतांत्रिक देशों के सबंदों का भी एक बहत्पकुन आधार है। आज मुझे इस उत्सव में मुख्य अतिजी के रूप में सामिर होने का गवरों मिला। मुझे खुशी है कि इस अवसर के शोभा और गरिमा बढ़ाने के लिए भारत की तीनों सेनाओं की टुकडियों ने भाग लिया। भारतिय राफेल एरकाप का फ्लाइप पास भी हम सब ने देखा। हमारी नवसेना का जहाज भी फ्रांस के पोर्ट पर मुझूद था यानि जल थल नव हमारे बढ़ते सहयों के शांदार तस्वीर हमें एक साथ दिखने को मिली है। कल राश्पति मेकरों ने मुझे फ्रांस के सर्वस्रेष्ट राष्टिय प्रुसकार से सम्मानित किया। यह सम्मान एक सो चालिस करोड भारत वास्यों का सम्मान है। फ्रेंड्स हम अपनी स्ट्रेटेजिक पाटरशिक की 25 वी वर्सगार बना रहे हैं। बीते 25 वर्सों के मजबुत आधार पर हम आने वाले 25 वर्सों के लिए रोड में प्यार कर रहे हैं। इसमें बोल और महत्वकांक्षी लक्ष निर्धारित किये जा रहे हैं। भारत के लोगों ने भी इस कालखन में एक विक्सित देश बनाने का संकल्प लिया है। इस यात्रा में हम फ्रांस को एक नेचरल पार्टर के रुप में देखते हैं। दो दिनों में हमें आपसी सहयोग के सभी छेत्रों पर विस्तार से बात करने का अउसर मिल रहा है। आथिक समंधों को और सुदूर करना हमारी साजा प्रात्मिक्ता है। रिन्यूबल एनर्जी, ग्रीन हाइड्रोजन, आटिफिशल इंट्लिजन्स, सेमी कंड़क्टर्स, साइबर, डिजिटल टेक्नलोजी। जैसे अन्यक शेत्रों में सहयोग बढ़ाने के लिए हम नए इनिसेटिव की पहचान कर रहे हैं। भारत के UPI यानि Unified Payments Interface को फ्रांस में लॉंच करने पर समझोता हुआ है। हम दोनों देशों के स्टार्ट अप और इनोवेशन इकोसिस्टिम को आपस में जोड़ने पर बल दे रहे हैं। समान विचारधा वाले देशों के साथ मिलकर हमें टेक्नलोजी सप्लाइचेंज के लोगतंत्र करण के लिए लगातार काम करना चाहिए। क्लाइमेट चेंज और परियावरन सुरक्षा हमारी साजह और मुख्य प्राथफित्ता रही है। इस दिशा में हमने पहले ही इंट्रनेश्टल सोलर एलाइंस थापित किया था जब एक मूवमेंट बन गया है। अब हम ब्लू एकोनामी और ओशन गवरननस के रोल मैप पर तेजी से काम करना चाहते हैं। सिंगल यूज प्लास्टिक के खिलाब हम एक साजह पहल पर आगे बढ़ेंगे। इंडियन ओईल और फ्रांस की टोटाल कंपनी में एल एंजी के निर्याद के लिए जो लॉंग तम एग्रिमेंट हुआ है। बहुसका स्वागत है। इससे हमारे क्लीन एनर्जी कांजिशन के लक्षों को बन मिलेगा। अब से कुछ देर बात हम भारत-फ्रांस सिर्योस फर्म में भी हिस्सा लेने वाले हैं। दोनों देशों के बिजनेस प्रतिरिजियों के साथ आर्थिक सहयोग मजबुत करने पर विस्तार से चर्चा होगी। फ्रेंड्स रक्षा सहयोग हमारे सबंधों का एक मुल्भुत स्तंब रहा है। यह दोनों देशों के बीच गहरे आपसी विश्वास का प्रतीख है। मेकिन इंडिया और आत्मनिरवर भारत उसमें फ्रांस एक एहम पार्टनर है। आज हम रक्षा के खेत्र में भारत में नई टेक्नलोजी के को प्रोड़क्शन और को डेवलप्मेंट पर बात करेंगे। सब्मरीन हो या फिर नवसेना के जहाज हम चाहते हैं कि मिलकर केवल अपनी ही नहीं तीसरे मित्र देशों की जरुवतों को भी पूरा करने लिए हम काम करें। हमारी डिफेंस स्पेस एजन्सीज के बीच सहयोग बढ़ाने के संभावनाए हैं। फ्रांस की कंप्रियों द्वारा MRO फैसिलिटीज, स्पैर पार्ट्स, हेलिकॉप्टर के लिए इविजिन का प्रोड़क्शन भी भारत में किये जाने पर हम आगे बढ़ रहे हैं। हम इसमें हमारे सहयोग को और ससक्त करने पर बल देंगे। सिवी नुकलियर ख्षेतर में सहयोग को आगे बढ़ाते हुए हम स्मॉल और एडवांस मोडिलर रेक्टर्स में सहयोग की संभावना पर चर्चा करेंगे। आज भारत में चंद्रियान के सफल लॉंच पर पूरा भारत उत्साहित है। यह हमारे वैज्ञानेकों की बहुत बड़ी उपलब्दी है। अंतरिक के छेत्र में भारत और फ्रांस का पुराना और धहरा सयोग है। हमारी स्पेस एजन्सीज के बीच नए समझोते हुए हैं। इसमें सेटेलाइट लॉंच सर्विसिज, समुद्र और धर्ती के तापमान और वातावन को मोनिटर करने के लिए तुरुष्णा सेटेलाइट बनाने का काम शामील है। स्पेस बेज मेरिटाइम डॉमेन एवरनेस जैसे छेत्रों में भी हम अपना सहयोग बढ़ा सकते हैं। फ्रेंट्स भारत और फ्रांस के बीच लंबे समय से गहरे पीपल टू पीपल कॉंटक रहे हैं। हमारी आज की चर्चाओं से ये संभन और मजबूत होंगे। हम फ्रांस के दक्षिण में मार्श शहर में नया भारतिय कॉंसुलेट खोलेंगे। फ्रांस में पड़े हुए भारतिय मुल्के लोगों के लिए लॉंग टम वीजा देने के निर्णे का हम स्वागत करते हैं। हम फ्रांस के विश्वविद्यारों को भारत में अपने केंपस थापित करने के लिए आमंत्रित करते हैं। दिल्ली में बनाए जाने वाले नए राष्ट्रिय मुजियम में फ्रांस एक पार्टर के रुप में जूड रहा है। अगले वर्ष पैरिश में होने वाले ऑलिम्पिक्स के लिए सभी भारतिय एकलेट्स बहुती उत्सूख है। इसके सफल आवजन के लिए मैं राष्ट्पति मेक्रों और उनकी पूरी टीम को शुब कामनाई देता हूँ। फ्रेंट्स, आज हम कई महत्वपों छेत्रिय और वैश्विक मुद्वपर भी चर्चा करेंगे। इंडो प्रसिफिक के रेजिलियन्ट पावर्स के रूप में इस खेत्र में शांती और स्थिर्ता के लिए भारत और फ्रांस के विशेश जिम्मेदारी है। हमारे सहियोग को एक रेचनात्म स्वरुप देने के लिए हम इंडो प्रसिफिक कोपरेशन रोल मेप पर काम कर रहे हैं। इंडो प्रसिफिक ट्राइंगलर डेवलप्मेंट कोपरेशन फंड के प्रस्ताव पर भी दोनों पक्षमेच चर्चा में हैं। इसे पुरे छेत्र में स्टार्ट अप्स और इनोवेशन को बढ़ावा देने के नए आवसर खुलेंगे। भारत के इंडो प्रसिफिक ओशन इनिसेटिव में फ्रांस द्वारा मेरिटाइम रिसोर्स पीलर को लीड करने के नेड़े का हम स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, कोविर महामारी और युक्रेन संगर्स के प्रभाव पूरे विश्व पर पड़े हैं। ग्लोबल साउट के देशों पर इनका विशेश रुप से नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। यह चिंता का विश्या है। इन समस्याओं के समाधान के लिए सभी देशों का एक जूठ होकर प्रयास करना आवश्यक है। हमारा मानना है कि सभी विवादों का समाधान डायलोग और डिप्लोमसी के माध्यम से होना चाहिए। भारत स्थाई शांती की बहाली में योगदान देने के लिए तैयार है। आतंगबाद के विरूद लड़ाई में भारत और फ्रांस हमेशा साथ रहे हैं। हम मानते हैं कि क्रोस बॉर्डर टरिजम को समाधा करने के लिए ठोस कारवाई की आवश्यक्ता है। इस दिशा में सहीयोग बढ़ाने पर दोनों देश सहमत है। राश्पति मैक्रो इस वर्ष जी च्विंटी समीट के दोरान आपका भारत में स्वागत करने के लिए मैं और समी भारतवासी बहुत ही उत्सूख है। एक बार फिर आपकी मित्रता और मुझे दिये गए आदर सत्कार के लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्वाद करता हूँ। झाल